नमस्कार हरी प्रेमियों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है, सभी दर्शकों को हमारी ओर से जैश्री क्रिश्ना, दोस्तों कैसे हैं आप, उमीद है, आप सब अच्छे होंगे, आईए, आज का परसंग सुरू करते हैं, आज का परसंग है, शेर कैसे बना, मा दुर्गा का सवारी, हरी प्रेमियों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और बेला आइकोन को जरूर दबा लीजिए, ताकि आप तक हमारे सारे नोटिफिकेशन पहुंचते रहे, हरी प्रेमियों, आपका एक सब् ये परसंग सुरू करते हैं, और जानते हैं कि शेर मा दुर्गा का सवारी कैसे बना, दोस्तों, मा दुर्गा की सवारी शेर है, और मा दुर्गा तेज, सामर्थ्या और शक्ति का भी परतीक है, शेर परतीक है, आकरमाक्ता का और शोरिय का, ये तीनों विशेशताए, मादुर्गा के आचरण में भी देखने के मिलती है मादुर्गा के मुर्ती शक्षी सवरूपा मादुर्गा के प्राकट्य से लेकर महिसा सुर मर्दन पक बहुत सी पूरानिक कत्धाय सुनी है हिंदु देवी देवताओं की मुर्तियों और तस्वीरों में अक्सर हम मादुर्गा की सवारी को सेर को देखते हैं और भगवान के हर सवरूब और उनकी सवारी का अपना-पना महतो और जुडाव होता है जिसके पीछे सास्तरों में कई त्रह की कथाओं का भी वर्नन किया गया है मादुर्गा, शक्ति, सामर्थे और तेज का भी परतीक है इन तीनों की विशेष्टाय मादुर्गा के आचरण में भी देखने को मिलती है महिसा सुर्को मारने के लिए सभी देवी देवतावने मादुर्गा को अपने-अपने सस्तर दिये थे ये तो सभी जानते हैं, लेकिन मादुर्गा की सवारी शेर कैसे बनी, इसके पीछे एक बहुत ही रोचक कथा है सती, शक्ती, पार्वती जैसे नय जाने कितने ही सवरूर मादुर्गा में समाहित है इस कथा के अनुसार, माता पर्वती ने भगवान शिव को अपने पती रूप में प्राप्त करने के लिए बहुत ही कठोर तपश्या की थी बहुत कठोर तपश्या से उनका रंग सावला हो गया था और उस तपश्या से परसन होकर भगवान शंकर ने उन्हें पती रूप में मिले थे मान्यता के अनुसार एक दिन भगवान शिव माता पर्वती का उपहास उड़ाते हुए उन्हें सावली कहा कर बोल दिया मा पर्वती को यह बात बहुत खराब लगी और मा पर्वती भगवान शिव से नराज होकर एक बार फिर कठोर तपश्या सुरू कर दी घन घोर जंगल में तपश्या के दोरान माता पर्वती के पास एक भूखा शेर आकर बैठ गया शेर इस इन्तिजार में वहां बैठा रहा कि कब देवी की तपश्या खतम होगी और वैह उन्हें खाएगा इस तरह कई वर्स बीत गए मा देवी तपश्या करती रही और शेर वही पर बैठा रहा देवी पर्वती की तपश्या से खुस होकर भगवान शीव पर कट हो गए और उन्हें गोरा होने का वर्दान दे दिया वर्दान मिलने के बाद माता पर्वती ने सनान किया सनान के बाद उनके स्रीर से एक दिव्य देवी का जनम हुआ जो माता गोरी कहलाई सनान के बाद मा पर्वती ने देखा कि एक शेर लगातार उन्हें देखता ही चला रहा है देख रहा है देवी को पता चला कि वे शेर उन्हें खाने के लिए बहुत सालों से उसका इंतजार कर रहा है इस बात पर मा देवी बहुत पर्सन हुई उन्होंने कहा जैसे मैंने इतने सालों तक तपष्या की है ठीक उसी तरही शेर ने भी मेरे इंतजार में तपष्या की है उन्होंने शेर को वर्दान देते हुए कहा कि तुम मेरा वाहन बनोगे और दूसरी कथा के अनुसार सकंद पुरान में लिखी हुई है इसके अनुसार भगवान शिव के पुत्र कार्तिके ने देवासूर संग्रा में दानव तारक और उसके दो भाई सुराम पद मन और सिंग मुखम को प्राजित किया था सिंग मुखम ने अपनी प्राजय पर कार्तिके से माफी माफी से परसन होकर कार्तिके ने उसे शेर बना दिया और मादुर्गा का वाहन बनने का शिवाद दे दिया प्रीप्रेमियों आपको ये वीडियो कैसी लगी ये कता कैसी लगी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए ताकि आपके लिए हम और भी अच्छी अच्छी जानकारिया और दोस्तो धन्यवाद